इस्टूडेंट हम डिसकस करेंगे, इंपोर्टेंट न्यूज के बारे में और उससे रिलेटेड जो इनफोर्मेशन है, हमारी UPSC के एक्जाम के परस्पेक्टिव से इंपोर्टेंट, उसको हम यहाँ पे डिसकस करेंगे, फर्स्ट न्यूज इज रिगार्डिंग दा इरान के बारे में हैं, इस्टूडेंट्स इरान के एक जनरल हुआ करते थे, जनरल कासेम सुलेमानी, जनरल कासेम सुलेमानी को 2020 के समय, US की जो डिफेंस पोर्स है, जो उनके दुवारा एक ड्रोन अटेक के अंदर में इराक का जो कैपिटल सिटी है, बगदाद, वहाँ पे इनक इसको और्गनाइज किया गया, उस मेमोरियल इवेंट के अंदर में कुछ बलास्ट होते हैं, बलास्ट के अंदर में आप देखिए कि वहाँ पे 103% से उनका वहाँ पे डैथ हुआ, अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इस बलास्ट के बारे में तो इस बलास्ट को बेसिकल हैं, उसको रेज किया गया था कि यहाँ पे जिस तरीके से युएस के दौरा होती रिबेलियन्स के उपर में अटैक किया गया है, इसराइल और हमास का जो कन्फिलिक्ट हो इस बलास्ट है, उसको भी कंडेम किया गया, अगर हम बात करें स्टूडेंट जनरल कासेम सुलेमा सुलेमानी के जो एक्संस हैं, उनको इरान की जो कॉमन पबलीक है, उसके दौरा वर्सिप किया जाता है, उनको प्रेज किया जाता है, कि कैसे इसलामिक स्टेट का जो डॉमिनेशन का एरिया हुआ करता था, इराक एं सीरिया के अंदर में, उसको जनरल कासेम सुलेमानी के गया था, इनके दुआरा बेसिक इक ऐलाइन सै, उसको भी क्रेट करने का इनका एक प्लान था कि जनरल कासेम सुलेमानी के दुआरा इरान के जो फ्रेंडली कंट्री जो प्रेजनरी करने की से लिएट किया, ओर मिडिलिस्ट के रिजग से अंदर में जो वेस्टन पावर का existence में आता है तो उस समय से आपको continuous US और इरान का जो conflict है वो देखने के लिए मिलेगा आप देखें कि उसी 1979 की revolution के द्वारा जो revolution के जो activist है उनके द्वारा US का जो embassy है उसके उपर भी attack किया गया था उसके regarding में movie भी है आप देखें का आर्गो नाम का जो movie है उसके अंदर show किया गया है कि कैसे Canadian agencies के द्वारा जो Canadian embassy है उसके द्वारा जो US के diplomat से उनको rescue किया गया था 1979 की उस इरानियन revolution के perspective से आपको समय मिले तो अभी आप देखना इस movie के बारे में नेक्स अगर हम बात करें यहां पर जनरल कासेम सुलिमानी के बारे में आप देखी कि जनरल कासेम सुलिमानी को वहां पर इन actions की वज़े से एक living martyr है जिंदा जो साईद है उसका status दिया गया है living martyr का status दिया गया है तो आप देखी कि आपके लिए यहाँ पे एक होमवर्क है जब हम मेडिवल हिस्ट्री को रीड करते हैं इस्टूइन्स तो मेडिवल हिस्ट्री के दोरान एक पर्सनेल्टी एक किंग को हम रीड करते हैं उनको बेसिकली जो जिन्दा पीर है लिविंग पीर है उसका इस्टेटस दिया गया है तो कौन वो परसन है जिनको कि हम जिन्दा जो पीर है उसके रूप से जानते हैं या आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना और क्यों हम उनको जिन्दा पीर है जो लिविंग पीर है उसके वज़े से जानते हैं इसके बारे में आप जरूर कर रीड करना आप देखें कि यहां पर इस तरीके से आपको जो मेडिलिस्ट का जो रीजन है वो देखने के लिए मिलेगा जिसके अंदर बेसिकली यहां पर जो अरेबियन पेनेंसुला का रीजन है यहां पर रफली मैप ए स्टुडेंट्स आप अपने अटलस के अंदर अच्छे से इसको प्रेक्टिस करना सपोज कि यह इस्टुडेंट्स यह इरान है यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगा गल्फ ओप ओमान जो गल्फ ओप ओमान है वो आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा यहां से जो इस्ट्रेट है जो कनेक्ट करती है पर्सियन गल्फ और एरिया है वो सेर करता है इसके रिगार्डिंग में तूठाव जे नाइंटीन के समय एक कन्फिलिक्ट देखने के लिए मिला था जब यहां पर स्ट्रेट ओफ होर्मूज के अंदर जो सीफ है उनके उपर में अटैक किया गया था इसके लाव इस्टुडेंट्स यहां पर पाकिस्तान सिच्वेटेड है पाकिस्तान का जो गौादर पोर्ट है वो यही इसी एरिया के अंदर सिच्वेटेड है जो गौादर पोर्ट है जो अखवानिस्तान का जो रीजन है जो अखवानिस्तान का जो रीजन जो इरान के साथ में अपना एरिया सेर करता है उसको बेसिकली जो हुमिट एरियन एड्स है उनको यहां पे सप्लाई किया जा सके यहां पे आपको स्टुडेंट्स कैस्पेंट सी देखने के लिए मिलेगा कैश्पियन सी के साथ में जो एरिया सेर करता है वो आपको तुर्कमेनिस्तान है जो की इरान के साथ में भी अपना एरिया सेर करेगा तो इरान बेसिकली कैश्पियन सी के साथ में अपना एरिया सेर करता है और इदर आपको जो पर्शियन गल्फ है गल्फ हो पॉमान है उनके साथ भी वैं अपना एरिया सेर करेगा कैस्पेंसी के बारे में हमने क्यों रीड किया क्योंकि काफी बार इसके रिगार्डिंग में जो न्यूज है वो देखने के लिए मिलती है हमारे जो UPSC के प्रिलिम्स है उसके अंदर कैस्पेंसी के ही परस्पेक्टिव से इसके जो फाइब कंट्रीज है जिनकों की हम तारीक नाम का जो नीमोनिक है उसके रूप से जानते हैं जो फाइब कंट्रीज अपना जो एरिया है वो सेर करते हैं कैस्पिन सी के साथ में, आप देखें के स्टुडेंट्स, इरान का जो कर्मन नाम का जो सिटी है, जो सदन पार्ट के अंदर में situated है, यहाँ पे जो कैस्पिन सी है, यहाँ पे आपको तहरान नाम का जो city है इनका capital वो देखने के लिए मिलेगा कैस्मिन सी के साथ में जो boundary share करने वाला जो city है जिसको की हम राम सर के रूप से जानते हैं आप देखें कि राम सर के बारे में क्यों discuss किया गया यहाँ पर राम सर एक convention है 1971 का wetlands के protection के regarding में wetlands का जो protection है उसके regarding में एक राम सर convention आपको देखने के लिए मिलता है इंडिया के अंदर में total 75 sites है जो इस convention के अंदर में जिनको designate किया गया है जो राम सर site के रूप में highest number of site कौन से state के अंदर इस्टेट के अंदर का जो दिन है जिसको की हम wetland day के रूप में भी celebrate करते है इस्टूरेंट्स आप देखें कि राम सर कर्वेंचन 1973 के समय establishment के अंदर में आता है तो तुर्क मेनिस्तान नाम का city है अख़बानिस्तान है पाकिस्तान है यहाँ पे इंडिया का साथ में जो एरिया सेर करता है वो आपको अजर भाई जान भी देखने के लिए मिलेगा और अजर भाई जान के दोरा अनेक्स किया गया है इनी के साथ में जो टर्की है वो भी अपना एरिया सेर करता है इरान के साथ में आप देखी कि इराक नाम का जो कंट्री है इराक नाम का जो कंट्री है वो भी अपना एरिया है वो सेर करता है इरान के साथ में तो कौन-कौन से कंट्री है जो एरिया सेर करते हैं यहां पर आपको इराग देखने के लिए मिलेगा टर्की है अर्मेनिया है अजर्बाइजान है तुर्कमेनिस्तान है अखबानिस्तान है और पाकिस्तान है यह सब कंट्रीज है जो अपना एरिया सेर करते हैं किसके साथ में इरान के साथ में तो यह का समय का भी जो नोबल पीस प्राइज है वो भी इरान की जो एक्टिविश्ट है उनको ही दिया गया है क्योंकि वहाँ पे महसा अमीनी का जो डैथ है उसके बाद में आपको जो मोडरन स्टेट बनाने का जो उनकी जो किंग हुआ करते थे जो पॉलिटिकल लीडर हुआ करते थे उनका एक ड्रीम हुआ करता था 1979 की जो इरानियन रिवोलुशन है उससे पहले नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टुडेंट्स यहाँ पर सुप्रिम कोर्ट के बारे में हैं आपके दुआरा जो इन्वेस्टिगेशन उसको करी आउट किया जाए आप देखें कि अपोजीशन पार्टी जो उनका बैसिकली यहां पर डिमांड यह था कि यहां पर जो इन्वेस्टिगेशन इसको सेबी से इसको ट्रांसपर कर दिया जाए CBI जो एजनसी है उसको सेब की जो report है उसी को basically uphold किया गया है supreme court के दुआरा supreme court के दुआरा यहाँ पर यह भी कहा गया कि आपके दुआरा जो suitable actions उनको लिया जाना चाहिए कि क्या ऐसा region है जिसकी वज़े से Indian investors है उनको यहाँ पर short position के अंदर में जो इस तरीके से जो लोस है उसको suffer करना पड़ा क्या यहाँ पर यूएस की जो firms है जिनके दुआरा बेस यूएस बेस जो firms है उनके दुआरा आपना जो यहाँ पर trade जो है उनको withdraw किया गया था नोन इंडियन जो ट्रेड डेरिवेटिव से उनके withdraw की वज़े से इस तरीकी का जो situation है जो share market के अंदर volatile जो condition है वो develop हुआ आप देखी कि एक committee भी यहाँ पर बनाई गई थी जिसको की हम एक हमारे former justice हुआ करते थे एम साफरे उनका जो leadership के अंदर एक committee है एम साफरे नाम का जो committee है वो आपको देखने के लिए मिलता है हमारा जो Indian market है उसके volatility के regarding में तो इस इस ओल दा information regarding दा डानी के परस्पेक्टिव से आप देखी का डानी गुरुप के दौर उसके बाद में अपना जो social media है उसके उपर में जो सत्यों में जयते है वो लिखा गया था आपको सत्यों में जयते के बारे में पता होना चाहिए कि हमने कौन सा ऐसा उपनिसद्ध है जिस से इसको लिया है 2014 के समय में प्रिलिम्स के अंदर ये क्यूशन पूछ लिया गया था आपको पता होना चाहिए कि मुंडड़ को इसको हमने के अधर हम हमारी जो ट्रांस्पोर्ट वर्कर से उनका जो इस ट्राइक है उसको कंटिन्विएस करने के बारे में बात की गई है आप देखें कि यहाँ है उनके द्वारा इस्ट्राइक है उसको carry out किया गया था भारतिय न्याई सहीता का जो section मंजीरो 4 है उसके regarding में काफी सारे ऐसे individual जो truck drivers है उनके द्वारा protest किया गया कि आप इस basically जो close है उसको withdraw कीजिए आप देखी कि कुछ associations के द्वारा यहां पर strike है उसको close भी किया गया है कि हमको हम अपना जो strike है उसको यहां पर end करते हैं क्योंकि जो हमारे home ministry के जो home secretary है उनके द्वारा basically statement दिया गया था कि इस तरीके से कोई भी close का जो implementation किया जाएगा तो उसको basically आप से discussion करने के बाद ही उसको carry out किया जाएगा next अगर हम बात करें RTI Act के बारे में है 2005 के समय यह establishment में आया था RTI Act आपको इसके बारे में जानकारी होनी चीए MKSS नाम का जो organization है जो राजस्तान के अदिन अपना work करता है और आप देखे कि उसी के regarding में जो हमारे यहां पे निखिल डे नाम के जो person है उनके दुआरा basically MKSS को establish करने के अंदर में काफी important role है वो निवाया गया जिससे के RTI जो act है वो यहां पे establishment में आये उसी के regarding में एक RTI के अंदर जो selfie points है उनकी regarding में यहां पे एक information है जिसको reveal किया गया था जिसी के regarding में railway के दुआर आपने जो RTI के जो कानून है उसको tighten किया गया है 2005 के समय establishment में आया इसका जो section second है इसका जो section second है वो basically public authorities के बारे में बात करता है कि कौन-कौन सी जो institution है वो public authority है इसका जो section 4 है उसके अंदर में जो public authorities है उनके दुआरा public information officer and central public information officer को यहां पे appointment करना होता है जिनके दुआरा information है वो 30 days के अंदर में प्रवाइड करना होगा है अगर कोई emergency situation है तो उस समय में 48 hours के अंदर जो emergency situation के अंदर information है उनकी दुआरा प्रवाइड की जाती है आप देखे कि यहां पे आपको पता होना चाहिए आर्टी आई का जो section 8 है उसके अंदर में कुछ agencies है जिनको रश्टिक्ट किया गया है उनके रिगार्डिंग में जो आप information है वो नहीं पा सकते हो आर्टी आई के जो information act के थुरू में नेक्स्ट अगर हम बात करें टीमसी जो पार्टी है उसके जो मेंबरों पार्लियमेंट है उनको बेसिकली जो पार्लियमेंट से उनका जो मेंबर्सिप है जिसको निकाला गया था उसी के बारे में डिसकस किया गया है आप देखे कि हमारा जो इनक्वाइर जो मेंबर इकूल है जैसे कि हारे एक कमेटी के अंदर 15 मेंबर आपको लोग्सबा के अंदर वो आपको राज्य सभा के अंदर देखने के लिए मिलती है इनके जो हांस का जो मेंडियमेंटि है उसके रिगार्डिंग इनको निकाला गया हनकी मेंबर्शिप से क्योंकि इनक Unethical behavior है, Unethical behavior देखने के लिए मिला था, उसी के वज़े से सबसे पहले इसको राज्य सभा के अंदर में start किया गया था, टूठावजेंट के समय में आपको लोग सभा के अंदर भी जो ethics committee है, उसका existence हो देखने के लिए मिलता है, नेक्ष इस रिगार्डिंग दा यहां पे, ज किया जा सके उसके regarding का एक्ट है आप देखी कि उसी के regarding में जो compensation है जिसके regarding में गुदरात हाई कोड के दुवरा discuss किया गया है government को कहा गया है कि sanitation workers जिनका death हुआ है उसको आप यहाँ पे जो compensation है वो provide कीजिए उनके जो basically family members है उनको आप देखें इंडिया के अंदर में काफी सारे जो sanitation की regarding में जो manual squangers है उनका जो death है आपको हर एक दिन देखने के लिए मिलता है हमारे जो यहाँ पे जो tanks है उनको supply के दुरान में इनका जो death आपको देखने के लिए मिलेगा कोई safety जो guards है उनको यहाँ पे available नहीं करवाई जाते हैं उनका जो supply है उसके दुरान में बाद में एक basically एक robot है जिसको भी develop किया गया था जिसको की हम bandicoot नाम का जो robot है उसके रूप से जानते हैं जिससे कि यहाँ पे हमारे जो जिव्रेज टैंक से उनका जो supply है उसको carry out किया जा सके इस rehabilitation act के अंदर में इनको जो कुछ compensation के अंदर कुछ पैसे है वो भी provide किये जाते हैं दूसरा यह employment यहाँ पे start कर सके उसके regarding में जो compensation है sorry students तो उसके regarding में basically compensation क्या जो बात है वहाँ पे किया गया है manual squangers rehabilitation act 2013 के अंदर में आप देखे कि एक person है बेंजवाडा विल्सन वो rehabilitation के regarding में काफी कुछ work कर रहे है यहाँ पे manual squangers को basically जो benefit है वो provide किया जा सके उनको कैसे इस work से निकाला जा सके उनको basic जो safety guards है वो provide किये जाए जब भी हो किसी activity के अंदर यहाँ पे involved हूँ students this is all the information related to the manual squangers के बारे में है आपको 2016 का जो prelims है उसके अंदर एक question पूछा गया था राष्ट्य गरीमा अभियान है जो government के दुआरा किसके दुआरा किनके perspective से start किया गया है वो sanitation workers के regarding में हमारी government के दुआरा start किया गया था राष्ट्य गरीमा अभियान है नेक्स्ट अगर हम बात करें तमिलाडू के अंदर investment summit है वो चल रही है उसके दुरान में एक semi conductor electronic policy है उसको वहाँ पर बताया गया तो आपको इंडिया के अंदर कुछ semi conductor का development ह है उसके regarding states के बारे में जानकारी होनी चाहिए आप देखें कि semi conductor के perspective से आपके गुजरात state देखने के लिए मिलेगा इसके लावे करनाट के state है जिसके अंदर में इस तरीके का जो activities है जिनको किया गया है कि यहाँ पर semiconductor का manufacturing plant है वो यहाँ पर establish किया जा सके नेक्स्ट अगर ह हम बात करें आप देखें कि article 50 के perspective से supreme court के दुवारा high courts को basically guideline है वो issue किया गया है कि आप यहाँ पर जो government officers है उनको जो संबन है वो यहाँ पर carry out मत कीजिए उनको यहाँ पर restraint मत कीजिए उनकी exercise के दुरान में कि क्या action उनके दुवारा लिया गया उनका जो कोई भी comment है जैसे उनकी qualification के regarding में उनके जो social structure के regarding में जो comment है वो भी यहाँ पर नहीं करना चाहिए यहाँ पर basically जो guideline हो issue किया गया है Supreme Court के दुवारा आप देखी कि हमारे CGI थर के दुवारा यहाँ जो judiciary and executive के बीच में जो separation of power का जो concept है और दोनों एक दूसरे के cooperation के साथ में work करते हैं उसके बार में discuss किया गया है caste based description है जो presence के अंदर में भी नहीं होना चाहिए उसके बारे में Supreme Court के दुवारा कहा गया अभी हमने कुछ दिन पहले October के मंत के अंदर जो अमित्वारोई panel है अमित्वारोई panel जो किसके दुवारा बनाया गया था students हमारे prison sector के perspective से बनाया गया था तो उसी के अंदर भी हमने discuss किया था कि कैसे prisons के अंदर में काफी सारा जो discrimination है वो देखने के लिए मिलेगा जैसे कि वहाँ पर वहाँ पर सैनिटेशन का ना होना प्रोपर हाईजिनिक कंडिशन का ना होना over occupancy होने की वज़े से too much occupancy होने की वज़े से large number of prisoners का वहाँ पर प्रिजेंट ह होनी चाहिए कि prison जो subject है jail का जो subject हो basically आपको state list के अंदर में देखने के लिए मिलता है वटा हमारी जो union home ministry है उसके द्वारा एक manual है उसको बनाये जा सकता है यहाँ पर state list के इस prison subject के ही regarding में तो students ऐसा ही question 2023 का जो prelims है उसके अंदर में पूछ लिया गया था prison subject के regarding में आपको इस सरी के से basic basic information के बारे में जरूर से पता होना चाहिए नेक्स्ट अगर हम news के बारे में discuss करें students अमित वारोई पैनल के बारे में आप जरूर से याद करना आप देखी कि हमारे जो republic day है उसका जो rehearsal है वो चल रही है प्रेड के perspective से यहाँ पे navy के जो officers है नेवी के जो persons है उन हो है हाँ पे visit के लिए आएंगे आप देखिए इसके लावा students आपको एक और जानकारी होनी चाहिए कि 26 January को ही हम republic day के और celebrate करते हैं 1929 का जो congress session हुआ था लाहोर के अंदर में वहाँ पे basically adopt किया गया था एक बात की आने वाले समय में हम 26 January को 1930 का 26 January है उसको पून सवराज 26 November को ही create कर लिया गया था बट उसको तू मन्त बाद में completely execution के अंदर में आता है जिससे कि यहां पर पून सवराज दीवस का जो historical influence उसको carry out किया जा सके cyber crime के बारे में discuss किया गया है कि इंडिया के अंदर जो 50% जो cyber attacks होते हैं जिनका जो origin place है वो यहां पर 2-3 countries के अंदर में बताया गया है basically यहां पर ministry of home affairs का एक wing है जिसको कि इंडियन cyber crime coordination center के रूप से हम जानते हैं इंडियन cyber crime coordination center i4c है basically इंडियन cyber crime coordination center जो ministry of home affairs के अंडर में है इसके लावा हमारे यहां पर cyber crime के regarding में जो agencies हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए जैसे कि एक तो ntro आपको देखने के लिए मिलता है ntro है जो 2008 के बाद में उसको create किया गया था ऐसे हमारे यहां पर site नाम का एक organization है जो basically ministry of electronics के एंडर में work करता है cyber सवच्चेता के अंदर भी बनाए गए हैं जिसके अंदर में आप अपना जो यहां पर कोई infected device है उसको clean करवा सकते हो उसको basically यहां पर कोई भी attack है उसके उपर में ना किया जाई तो यह यहां पर cyber crime के बारे में discuss किया है उन्हें ने अपनी report के अंदर कहा गया कि जी 20 का जब meeting इंडिया के अंदर organize हुआ था तो जी 20 के उस website के उपर में जो 16 lakh attack है वो किये गए थे हर एक minute के अंदर में basically जो maximum attack है चाइना है कमबोडिया है म्यानमार है इस region से आपको देखने के लिए मिलते हैं इसके लाव students आपको cyber crime के regarding में convention है जिसके बारे में जानकारी होनी चाहिए जिसको कि हम बुड़ा पेश्ट convention के रूप से जानते हैं इंडिया के दुआरा उस बुड़ा पेश्ट convention को sign नहीं किया गया थ थे कि इंडिया को लगा कि हमारा जो सोरनेटी है उसका वाइलेशन होगा त्योंकि जिन country के दुवारा उस बुड़ा पेश्ट convention को sign किया गया था उसका main motive यही था कि एक दूसरे के साथ में जो उसके जो information है वो share की जाएगी तो इंडिया को लगा कि हमारा जो सोरनेटी है violation हो सकता है इसके दुवारा इंडिया के दुवारा उसको sign और ratify नहीं किया गया था बुड़ा पेश्ट convention जो कि इसके regarding में है जो कि बेसिकली यहां पे cyber crime के perspective से है आप देखे कि हमने काफी बार martial arts के बारे में discuss किया है उसी के photo यहां पे शो किया गया है जिसको कि हम सीला ब ऐसके जो यहां पे सीलम बाम नामका एक martial art जो तमिनाड़ो के अंदर में practice किया जाता है उसी के perspective से आपको कुछ martial arts के बारे में भी पता होना चाहिए जैसे कि हम बरत करते हैं गटका नाम की एक martial art गट का नाम का जो मार्शल आर्ट है वो कहां पर प्रक्टिस किया जाता है पंजाब के अंदर में पंजाब के अंदर इसको प्रक्टिस किया जाता है आपको कलारी पयत्तु नाम का कलारी कलारी पयत्तु नाम का जो एक बेसिकली मार्शल आर्ट है उसके बारे में जानकारी हो आपको और भी काफी सारे martial art देखने के लिए मिलेंगे जैसे कि परी खांडा है सरी सरक है ठेंगता है यह सब martial art से जो अलग-अलग parts के अंदर में इंडिया के अंदर practice किये जाते हैं अगर आपको इनके आट के चैप्टर के अंदर में उसका जो लिष्ट है उसको create कीजिए आप देखें कि पीम सर के द्वारा एक रेली के अंदर कहा गया कि वुमेन की राइट के रिगार्डिंग में वह यहां पर एंशूर करेंगे और उसके रिगार्डिंग में उनके द्वारा carry out किया जाएग आपके लिए यहां पर homework है वुमेन के रिगार्डिंग में जैंडर एक्वैलिटी के रिगार्डिंग में कौन सा हमारा जो SDG है जो बताता है तो SDG का जो goal number है उसके बार में आप comment section के अदर बताना जो वुमेन इक्वैलिटी और यहां पर जैंडर एक्वैलेटी है उसके perspective स important है कि इसी meeting के दोरान में उनके द्वारा basically एक project है उसको भी launch किया गया जिसके अंदर यहां पर कोची से लक्सदीप की regarding में optical fiber cable है उस project को यहां पर launch किया जाए उसी के perspective से और आप देखें कि G720 है जो यहां पर इसरो का हमारा यहां पर commercial arm है जिसको कि हम new space एंडिया लिमिटेड के रोम से जानते हैं जो फ्लैकोन 9 नाम का जो space X का जो यहां पर रोकेट है जिसके तुरू इसको launch किया जाएगा 2020 के समय में जैसे कि optical fiber network system के regarding में जो cable का जो project है जो launch किया गया है वहां पर कोची से जिससे कि यहां पर अंडमान निकोबार लक्सदीब के अंदर जो ब्रोडबेड का जो connectivity है इंटरनेट का जो connectivity है उसको यहां पर boost किया जा सके नेक्स्ट अगर हम बात करें फ्लैकोन 9 के बारे में एक reusable two stage rocket है जो आपको देखने के लिए मिलेगा जो कि यहां पर reusable two stage rocket है जो क बेसिकली यहां पर space X के दुवरा launch किया गया था आप देखी कि archaeological survey of India के दुवरा कहा गया है जो भी उनका report निकाला जाए उसको public domain के अंदर ना रखा जाए तो आप देखी कि 19-61 के समय अलगजेंडर कनिंगम नाम के जो person है जिनके दुवरा archaeological survey of India को establish किया गया Mortimer Wheeler नाम के जो person है या कौन से ऐसे person है जिनके दुवरा 19-02 के समय इसको reconstitute किया था उसके बारे में आप comment section के अंदर बताना archaeological survey of India के बारे में इंडियन नेवी ने अपने Gulf of Arden के अंदर में अपना जो surveillance उसको increase किया है वहाँ पे जिस तरीके से जो attacks उनको carry out किया गया उसी के regarding में यहाँ पे देखे कि नामीबिया से जो चीता लाए गए थे उनके दुवरा बेसिकली जो नए बच्चे है उनका जनम हुआ है तो आप जो चीता है उसके comment section के अंदर बताना उसका basically जो IUCN status है उसके बारे में तो आपको अफ्रीकन जो चीता है उसका IUCN status उसके बारे में बताना है जो इंडिया से लाए गए थे वहाँ पे अफ्रीका से नामीबिया का नव कंट्री है वहाँ से इसके लावाँ students अगर हम Asian चीत चीता के बारे में डिसकस करें तो Asian चीता का जो प्रजेंट प्रजेंस है वो इरान के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है उनका जो IUCN status है वो critical endangered है FSSI के बारे में हैं उनके दुवारा basically food के regarding में जो complaint है उसको यहाँ पे file किया गया inquiry है उसको carry out किया जाएगा इंडियो missions है उनको launch किया गया तो इसपेस के sector के अंदर में ऐसे 2024 के अंदर में भी काफे सारी जो missions है जिनको launch किया जाएगा तो यहाँ पर जो टॉप 6 space missions उनके बारे में discuss किया गया है जैसे कि first mission आप देखें कि यूपोरा यूपोरा नाम का जो mission है जिसको यहाँ पे launch किया जाएग 2024 के समय में next अगर हम बात करें students यहाँ पर Artemis के बारे में है Artemis second basically आपको पता होना चाहिए कि Apollo नाम का जो Greek mythology के according जो Apollo नाम के जो person हुआ करते थे उनकी जो sister है उनका नाम Artemis के नाम से आपको जानने के मिले मिलेगा तो उसी के regarding में 1972 के समय जो Apollo mission launch किया गया था उसी की similar line के यहाँ पर launch किया जाएगा NASA के दुआरा इसका main motive यही है कि यहाँ पर दुबारा से जो human being है उसको moon के उपर में send करना है जूपीटर का जो largest moon है उसके perspective से यूपिरा mission है उसको launch किया जाएगा थर्ड आप देखे कि हमारे यहाँ पर आपको wiper mission है वो देखने के लिए मिलेग नासा के दुआरा फूर्त अगर हम बात करें स्टूडेंस यहाँ पर लूनार के रिगार्डिंग में है नासा का जो mission है जिसको launch किया जाएगा lunar के अंदर moon के उपर जो water है उसी की रिगार्डिंग में तो lunar travelizer नाम का एक mission है प्राइम first वह आपको देखने के लिए मिलेगा lunar lunar travelizer जो प्राइम first है lunar जो प्राइम first mission है जो नासा के दुआरा फिर देखिए कि यहाँ पर जापान Space Agency है जिसको की हम जाक्सा के रूप से जानते हैं जापान Space Agency के दुआरा मेर्टियन जो मार्स है उसकी रिगार्डिंग में जो moon का exploration mission है वो launch किया जाएगा जापान के moon exploration mission moon exploration mission जिसके अंदर में जो यहाँ पर जो अलग लग उसके जो moon से जैसे की पोबोज है डेमोन से उनके बारे में जो analysis है जो investigation है उसको carry out किया जाएगा six अगर हम बात करें हेरा नाम का जो mission है वो launch किया जाएगा European sports agency के दुआरा आप देखें कि NASA के दुआरा एक dart mission है जिस लिए मिलता है तो उसी के रिकार्डिंग में यहाँ पर जो mission है European Space Agency के दुआरा भी डिडीमोस और डॉर्मफोस जो नाम का जो एरिया जैस्टरोइड बेल्ट का जो रीजन है उसके perspective से European Space Agency के दुआरा जो हेरा नाम का जो mission है उसको इस साल launch किया जाने वाला है next is regarding the alpha के बार correct है उसको implement किया गया था अगर हम बात करें उल्फा के इबारे में 1985 का जो आसाम अकूर्ड का existence के आद में उल्फा आपको completely peaceful organization के रूप में देखने के लिए मिलता है अभी उसका एक peace pact है जिसको sign किया गया था किसके साथ में हमारा जो center agency है आसाम का जो government है इन उल्फा के regarding मे यही है कि यहाँ पर basically main stream के अंदर में उल्फा के जो एक्टिविस्ट है उनको add किया जा सके तो this is all the information regarding the उल्फा के perspective से है next is about the rural youth के बारे में discuss किया गया है रूरल youth के बारे में discuss यही किया गया है कि आप देखे कि आने वाले समय में 2014 तक यहाँ पर 50% जो लोग है वो urban areas के ल बट उसकी वज़े से हम rural areas के जो लोग है उनको neglect नहीं कर सकते हैं उनकी regarding में जो policy का जो framing है वो भी यहाँ पर carry out किया जा सके 30 million के आसपास जो लोगों के बारे में कहा गया है कि वो यहाँ पर non agriculture activities के अंदर involved है rural areas के अंदर में आने वाले समय में इतना जो number है वो increase होगा तो उसको deal करने का जरूरत है non agriculture sector के जो लोग है उनको यहाँ पर आप skilling करने का समय है उनको skill provide करना चाहिए government के दुआरा आप देखे कि यहाँ पर एक rural mission भी हम read करा करती थे पहले के time में मिशन हुआ करता था जिसके अंदर में rural areas को यहाँ पर cluster के रूप में develop किया जा सके जिससे कि लोग वापिस से रूरल एरिया जाए उसके perspective से migrate करें agriculture को यहाँ पर के अच्छा एक employment के रूप में प्रजेंट करने का जरूरत है जो better way में जो employment है जो MSP है वो government के दौरा अगर provide किया जाए तो आने वाले समय में जो agriculture है वो यहाँ पर youth है उसको adopt किया जा सकता है next अगर हम बात करें students next news is regarding the यहाँ पर नेतन हायू के perspective से है आप देखे कि Israel के अंदर में एक नेतन हायू के दौरा decision है वो लिया गया था जिसके अदर वहां का जो opposition parties है उनके दौरा basically decision के अं government है उनके दौरा वहाँ पर उसके अंदर में basically decision का main motive यही था कि judiciary का जो low है उसको limit करना था कि basic structure के regarding में जो judiciary का कोई भी power नहीं है अगर उसको यहाँ पर amend किया जाता है तो आपको यहाँ पर देखी कि वहाँ का जो judiciary है उसके दौरा agreement का यह provision है उसको cancel कर दिया गया वहाँ के 15 bench है वहाँ पर judges की जो संक्या है वो 15 है तो 12 ratio 3 के basis पर उसको basically cancel कर दिया गया है इसराइल का जो judiciary है उसके दौरा अगर हम बात करें students इसको यहाँ पर एक doctrine के perspective से देखा गया है और यह doctrine का जो perspective है जो judicial intervene का जो doctrine है यह आपको हर जगे देखने के लिए मिलेगा चाए Australia का बात ह तो वहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि अगर हम इसराइल के perspective से discuss करें तो आप देखें कि वहाँ पर कोई भी written constitution नहीं है single house वहाँ पर present है ceremonial जो प्रेसिडेंट का जो आपको power है वो आपको देखने के लिए मिलती है तो यह regionability का जो doctrine है वो एक important doctrine का role play करता है जिस तरी के regarding में यहाँ पर discuss किया गया है कि present समय में वैसे ही war and conflict का समय है और उस तरीके से इस तरीके जो डिसरी को यहाँ पर limit करने का कोशी से वो काफी घलत है वो बताया गया है next is about the blood management system के बारे में है क्या total African countries में जो sorry students जो डबलू हो का जो आफ्रीका का जो region है उसके अंदर जरुरत जैसे covid-19 के समय में हमारी जो total जो population है उसके perspective से जो 6 lakh blood है उसका जो negligence है या कमी है वो आपको देखने के लिए मिलेगा total अगर हम इंडिया के परस्पेक्टिव से बात करें तो यहाँ पे 1.27 जो करोड़ blood का जो unit है वो collect की जाती है बट यह भी यहाँ पे जो 6 lakh unit है उनसे जो कम है वहाँ पे देखने के लिए 6 lakh unit का जो storage है उसको और भी जादा करने का जरूरत है इंडिया ने अपना जो blood management system है उसको काफी अच्छे से manage किया है बट इस्टिल आपको जो shortage है आप देखें कि 6 lakh unit का जो shortage है वो आपको देखने के लिए मिलता है तो क्या करना च management system है वो अच्छे से होना चाहिए पीपी मोडल के रूप में हाब इन स्पोक मोडल के रूप में यहाँ पर जो blood management है उसको start करने का जरूरत है आप देखें कि smaller जो blood samples है smaller units को यहाँ पर develop किया जाएगा जिससे कि यहाँ पर छोटे-छोटे areas के अंदर में जो blood है उसको तक बताने का जरूरत है कि कोई भी यहाँ पर जो blood के दोरान में अगर ब्लड डोनेट करते हो तो कोई भी आपको यहाँ पर जो कमजोरी है जो कमी है वो नहीं देखने के लिए मिलेगा इसके लावे स्टुडेंट जिस तरीके का misinformation देखा जाता है कि blood का जो यहाँ पर जो development है वो काफी लेट होगा उस परसन के लिए one and two month हो काफी difficult होंगे तो इस तरीके का कोई भी situation हो आपको blood का जो donation है उसके अंदर में नहीं देखने के लिए मिलता है तो यह basically इस information के बारे में discuss किया कि इसको develop करने का ज़रूरत है public private partnership के रूप में हाब एन spoke model को develop करने का आपको यहां पर basically blood donation आपको भी करना चाहिए students अगर आपने blood donate किया है तो आप one year के अंदर में आप जरूर से कीजिए minimum तो आप one year के अंदर कीजिए अगर आप ज्यादा ज्यादा कर सकते हैं तो हर एक दो तीन महिने के अंदर एक बार जरूर से blood donate कीजिए काफी अच्छी से donate करना चाहिए किसी को भी emergency situation के अंदर में अगर वह जरूरत हो आपको आपको सही लगेगा आपको खुद को भी सही लगेगा किसी के लिए काम आई वहां पर नेक्स्ट अगर हम बात करें extra constitutional power के बारे में है तो IT Act के बारे में discuss किया गया है आप देखिए कि 2017 के समय में ना उसके अंदर में जो इन्वेस्टिगेशन है सर्च और सीज का जो operation है उसको carry out किया जा सकता है तो आप देखिए कि हमारी right to privacy होते हुए किस तरीके से इन activities को carry out किया जाता है क्या हमारे income tax Act के अंदर में already यह provision हुआ करता था ओल्रेडी आप देखिए कि 1922 का जो provision है income tax Act का उसके अंदर में ऐसा कोई भी provision नहीं था search and seize के perspective से उसके बाद में independence के बाद में इसको add किया जाता है समय समय पे जो इसके amendment आते हैं जिसके अंदर MP सर्मा केस भी है उन सभी के बारे में यहां पर discuss किया गया है कि IT search के अंदर में कैसे extra constitutional जो power है वो यहां पर दी गई ह हमारी जो investigation agencies है उने उसके बारे में यहां पर discuss किया गया है तो आप इसके अंदर में जो हमारा IT Act है उसके बारे में एक बार रीड करना MP सर्मा केस है केस पुटा स्वामी केस है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चीए तो basically यहां से question यह तरीके से बनेगा कि आपको यहा किया जाएगा तो basically आप किस तरीके से यहां पर किसी भी conclusion है उसके ओपर reach करोगे कोई भी यहां पर आपको जो tip मिला है कि वहां पर basically इस तरीके से कोई भी जो income tax है उसका चोड़ी हुआ है तो उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए तो इसके बारे में रीड करना के केस पुटा स्वामी केस के बारे में आप नेक्स्ट अगर हम बात करें वर्ल्ड के perspective से है इस्टुडेंट वर्ल्ड के perspective से आप देखें कि European agencies के दौरा European EU के दौरा यहां पर रसिया का जो largest diamond का जो जिनके दौरा एक्सपोर्ट किया जाता था उसके उपर जो बैन है वो लग manufacturing है वो carry out किया जाता है डवलो हो की जो चीफ है World Health Organization के जो चीफ है उनकी दौरा रेड क्रेशेंट का जो ओफिस है उसके ओपर attack किया गया तो उसको उसको कंडेम किया है कि घामास का जो बेसिकली जो गाजा इस्ट्रीप है उसके इंदर रेड क्रेशेंट के ओपर attack करना यह काफी कंडेम जो बेसिकली वर्क है उसको यहाँ पर कंडेम किया गया है इनके दौरा यहाँ पर नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टुडेंट जापान के बारे में है आपको एक सुनामी के उज़े से काफी कुछ जो attack है वो वहाँ पर हुआ है लोगों का death भी हुआ है के अंदर में जो बैरूथ के अंदर जो अटैक हूँ हो उसके अंदर में इस्टाइल के जो मिनिश्टर हैं उनके दौरा यहाँ पर ंसको वापिस से रेटन करने के बारे में इसकुस किया गया है हार्वर्ड की जो प्रेसिडेंट है उसका भी इसराइल और हमास के यहाँ पे रिजाइन है वो करना पड़ा इस इस रिगार्डिंग दा साउथ कोरिया के बारे में है उनके द्वारा के इस तरीके से हमारा जो नैवल है उसको यहां पे बेसिकली वैस्टन कोष्ट के अंदर में जो एकसरसाइज जो उनके द्वारा कैरी आउट की गई है ट्रम्प के द्वारा आप देखी कि डिपोर्टेशन के बारे में है ट्रम्प के द्वारा डिपोर्टेशन के बारे में इन्फोर्मेशन ये है कि उनके द्वारा डिपोर्टेशन ओपरेशन को चलाने के बारे में बात की गई है डोमस्टिक जो लोग है उनको प्रोटेक्ट करने के बा illegal migrants से उनको रोका जा सके इसके लाव आप देखे कि Tokyo के अंदर जो plane crash हो उसको यहाँ पर investigate किया जाएगा नाइजर के बारे में है इसके बारे में आप read करना इसके location के perspective से आप देखे इस एक असीना मैम जो है वो fifth term के लिए यहाँ पे जो PM है वो elect हो सकती है उसके behind के बारे में यह है इस्टोरी कि वहाँ पे जो opposition party है उनके दोरा इसको basically elections को by court किया गया है उनके दोरा participate नहीं किया गया इसके लाव आप देखे कि वहाँ पे मोहमद यूनिस नाम की जो person है जो micro small and medium enterprise या हम बात करें कि micro finance है उसके perspective से उनका वर्क काफी जादा important है उनको भी basically जो case है उसके अंदर file किये गए है उनके against विजनको 2006 के समय nobel prize भी दिया गया था बंगलादेश ग्रामिन बैंक का उनके perspective से तो this is all the information related to today's newspaper आज थोड़ा late हो गया students newspaper कल से courses करेंगे आपके लिए जल्दी upload किया जाए थोड़ा तो thank you students thank you